ये फोरहेड पे एक scar है, शायद आपको चोट लगी थी, कैसे रोड एक्सीडेंट में लगा था चोट?
रोड एक्सीडेंट में एक महीने पहले।
कितने दिनों पहले? अभी हम लोग इसमें scar revision surgery करेंगे। ये scar वाला पार्ट निकल जाएगा और नॉर्मल टिश्यू आपस में यूनाइट होगा। CO2 लेज़र का यूज़ करेंगे और ऑलमोस्ट ये scar हम लोग कोशिश करेंगे कि पूरी तरह से ख़त्म हो जाए। तो जस्ट स्टार्ट करते हैं scar revision surgery. ये कंप्लीट हो गई है आपकी scar revision surgery with CO2 laser. Day six पे हम लोग इसका आउटर स्टिचेस निकालेंगे। एक सप्ताह पहले आपकी scar revision surgery किए थे, काफ़ी डिप्रेस्ड अनइवन scar था यहाँ पे और स्टिच मार्क भी बहुत दूर तक का दिख रहा था, उस सारे को हटा दिए हैं। लेज़र के इफेक्ट का थोड़ा सा क्रस्ट अभी भी दिख रहा है अगर बहुत जूम करें तो, लेकिन बहुत अच्छा है, मार्जिन सेटल्ड एकदम अच्छा है। और आप जो पहले स्टेरॉयड लगाए थे वो अभी तक दिख रहा है उसका इफेक्ट, तो वो सारा करेक्ट हो जाएगा। अभी कुछ एंटी scar जेल और सनस्क्रीन देंगे, उसको लगाना है। एक महीने के बाद एक सेशन लेज़र हम लोग और करेंगे। थोड़ा सा छूने में हैवी सा फील होता है, भारी भारी सा लगता है, थोड़ा हार्ड सा भी फील होता है। ये इंड्यूरेशन है जो surgery के कारण, इन्फ्लेमेशन के कारण होता है। लेकिन जो स्टिच लाइन देखें, मतलब टिश्यू यूनियन का जो लाइन है, वो बहुत फेंट सा एक स्क्रैच के बराबर ही है, जो आने वाले फोर टू सिक्स वीक्स में बहुत हद तक सेटल कर जाएगा।